फाइनली जिस घड़ी का सभी को इंतजार था वो आ चुकी है, यानी कि महिंद्रा की new generation pickup range. Company ने इस नए BOLERO PICKUP range को बोलेरो maxx city और बोलेरो maxx hd इन नए ब्रांड नेम्स के साथ लॉन्च किया है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजिंक्य, आप सभी का स्वागत करता हूं Truck Talks के इस नए एपिसोड में। इस वीडियो में हम न्यू जनरेशन BOLERO PICKUP के हर वेरिएंट के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं, तो बिना कंफ्यूज हुए पूरी वीडियो को अंत तक जरूर देखना दोस्तों। हर वेरिएंट के प्राइस और स्पेसिफिकेशंस के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। बहुत टाइम से महिंद्रा इन गाड़ियों को टेस्टिंग कर रही थी, बहुत सारे टेस्ट वीडियो के फुटेजेस आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस में भी देखे होंगे। तो फाइनली महिंद्रा ने इन गाड़ियों को 25 अप्रैल को जो है लॉन्च कर दिया है, मैक्स सिटी और मैक्स HD इन नए ब्रांड नेम्स के साथ। इस नए पिकअप रेंज का जो कैबिन है ये mahindra bolero maxx pickup जो कुछ समय पहले आई थी उसके ऊपर बेस्ड है। कंप्लीटली नया कैबिन है दोस्तों और पुराने कैबिन को कंप्लीटली इसने रिप्लेस कर दिया है। अब ये नया डिजाइन कुछ लोगों को पसंद आता है और कुछ लोगों को नहीं पसंद आता। मेरा क्या ओपिनियन है वो मैं वीडियो के एंड में आपको जरूर बताऊंगा। आपको क्या लगता है आप हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना दोस्तों। आइए अब हर एक वेरिएंट के बारे में डिटेल में जानकारी जानते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि कंपनी ने इस गाड़ी को दो नए ब्रांड नेम्स के साथ लॉन्च किया है। पहला है mahindra bolero maxx city और दूसरा है mahindra bolero maxx HD। जो मैक्स सिटी रेंज है उसमें 1.3 टन, 1.4 टन और 1.5 टन के वेरिएंट उपलब्ध है। और जो महिंद्रा मैक्स HD है उसमें 1.3 टन, 1.7 टन, 1.7 एल और 2.0 एल ये सारे वेरिएंट्स उपलब्ध है। अब इस एल का क्या मतलब है वो हम आगे वीडियो में जानेंगे। तो पब्लिक डिमांड पर सबसे पहले जानते हैं mahindra bolero maxx pickup के HD range के बारे में, यानी कि बड़ी गाड़ियों के बारे में। इसमें जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि चार मुख्य वेरिएंट्स है, वो है HD two point zero L, H D one point seven L, H D one point seven और एच डी वन पॉइंट थ्री। अब इसमें एल का क्या मतलब है? एल यानी कि एक्स्ट्रा डेक लेंथ, यानी कि जिसमें 10 फीट का डाला आता है और जो नॉर्मल है उसमें 9 फीट का डाला आता है। अब बात करते हैं इंजन की। इसमें महिंद्रा का 2523 सीसी का 4 cylinder inline diesel BS6 stage 2 compliant engine लगाया गया है, जो इसे 80 एचपी की ताकत और 220 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है। गाड़ी में आपको मिल जाता है 5 speed synchromesh gearbox single plate dry clutch के साथ और आगे और पीछे आपको मिलता है मजबूत पट्टे कमानी वाला सस्पेंशन। अब कंपनी ने इन सारे मॉडल्स में एलएक्स और वीएक्सआई ऐसे दो वेरिएंट्स दिए गए हैं। आसान भाषा में एलएक्स यानी कि बेस मॉडल है और वीएक्सआई यानी कि टॉप मॉडल है, आप समझ गए होंगे। तो पहला वेरिएंट है H D two point zero L. इसकी प्राइसिंग शुरू हो जाती है दस लाख तैंतीस हजार रुपए से। इसमें भी एल एक्स और वी एक्स आई दोनों वेरिएंट्स उपलब्ध है। इसमें आपको पेलोड कैपेसिटी मिल जाता है 2 टन का और इसकी डेक की लंबाई है 10 फीट की और चौड़ाई है लगभग 6 फीट की और इस वेरिएंट में आपको 16 इंच के टायर्स मिल जाते हैं।
दूसरा वेरिएंट है Mahindra Bolero H D one point seven L. इसका पेलोड कैपेसिटी है 1700 केजीज का और इसमें भी आपको 10 फीट लंबा और 6 फीट चौड़ा डाला मिल जाता है। इसकी जो प्राइसिंग है एल एक्स वेरिएंट की वो शुरू हो जाती है nine lakh eighty three thousand rupees से और इस गाड़ी में भी आपको एल एक्स और V X I variants choose करने के लिए मिल जाते हैं। इस गाड़ी में आपको 15 इंच के टायर्स दिए गए हैं। तीसरा वेरिएंट है Mahindra Bolero Maxx H D one point seven. इस गाड़ी में आपको 1700 केजीज का पेलोड मिल जाता है और इसमें आपको 9 फीट लंबा और लगभग 6 फीट चौड़ा डाला मिल जाता है। इस गाड़ी की जो एल एक्स वेरिएंट की प्राइसिंग है वो शुरू हो जाती है nine lakh fifty three thousand rupees से। लास्ट वेरिएंट है महिंद्रा बोलेरो एच डी 1.3। इसका पेलोड कैपेसिटी है 1250 केजीज का और इसमें भी आपको 9 फीट लंबा और लगभग 6 फीट चौड़ा डाला मिल जाता है और इसकी जो प्राइसिंग है वो शुरू हो जाती है nine lakh forty seven thousand rupees से। इन सभी मॉडल्स में आपको एल एक्स और वी एक्स आई वेरिएंट्स मिल जाते हैं। एल एक्स वेरिएंट में व्हाइट कलर स्टैंडर्ड है और वी एक्स आई में आप व्हाइट या फिर गोल्ड आपकी पसंद के अनुसार चुन सकते हैं। दोस्तों स्टैंडर्ड फीचर्स की बात करें तो एल एक्स वेरिएंट में आपको डिजिटल क्लस्टर, फैब्रिक सीट्स और सीट हेडरेस्ट्स मिल जाते हैं। वहीं पर वी एक्स आई वेरिएंट की बात करें तो उसमें आपको height adjustable seats, turn safe headlights, I max technology, L E D tail lamps, digital cluster, fabric seats, headrest और गोल्ड एंड व्हाइट कलर के ऑप्शंस मिल जाते हैं। Mahindra Bolero Maxx pickup HD पर आपको 3 साल या 1 लाख किलोमीटर की वारंटी भी दी गई है। एच डी रेंज की बात तो हो गई, तो आइए बात करते हैं महिंद्रा बोलेरो मैक्स पिकअप के सिटी रेंज के बारे में। इस रेंज में तीन मुख्य मॉडल्स आते हैं, सिटी 1.5, सिटी 1.4 और सिटी 1.3। टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इन तीनों ही मॉडल्स में आपको महिंद्रा का M two D I four cylinder inline पच्चीस सौ तेईस सी सी का four cylinder inline diesel B S six stage two compliant engine मिल जाता है, जो इन गाड़ियों को 70 एच पी की ताकत और 200 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क प्रदान करता है। इन गाड़ियों में भी आपको 5 speed synchromesh gearbox single plate dry clutch के साथ दिया गया है। वहीं पर आगे और पीछे मजबूत पट्टे कमाने वाला लीफ स्प्रिंग टाइप सस्पेंशन भी मिल जाता है। आइए अब डिटेल में हर एक वेरिएंट के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। तो मैक्स पिकअप सिटी रेंज का पहला वेरिएंट है सिटी 1.5। इसका पेलोड कैपेसिटी है 1500 केजीज का और इसका जीवीडब्ल्यू है 3120 केजीज का। लोडिंग ट्रे की बात करें तो 8 फीट 6 इंच लंबा और 5 फीट 6 इंच चौड़ा लोडिंग ट्रे आपको इसमें मिल जाता है। इसका टायर साइज है 15 इंच का और इसमें भी आपको एल एक्स और वी एक्स आई वेरिएंट्स मिल जाते हैं। एल एक्स वेरिएंट की जो प्राइसिंग है वो आठ लाख चौंतीस हज़ार रुपये से एक शोरूम शुरू हो जाती है। दूसरा वेरिएंट है सिटी 1.4। इसका पेलोड कैपेसिटी है 1400 केजीज का और इसका जीवीडब्ल्यू है 2995 केजीज का दोस्तों। इसमें भी आपको 8 फीट 6 इंच लंबा और 5 फीट 6 इंच चौड़ा लोडिंग ट्रे मिल जाता है और इसका टायर साइज भी 15 इंच का है। इसके एल एक्स वेरिएंट का ex showroom price eight lakh thirty four thousand rupees से शुरू हो जाता है दोस्तों। तीसरा वेरिएंट है सिटी 1.3।
जिसका पेलोड कैपेसिटी है 1300 केजीज का और इसका जीवीडब्ल्यू है 2825 केजीज का। इसमें आपको 8 फीट 2 इंच लंबा और 5 फीट 6 इंच चौड़ा लोडिंग ट्रे मिल जाता है और इसका टायर साइज है one ninety five slash eighty R fifteen, यानी कि 15 इंच के टायर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। इसमें भी एल एक्स और वी एक्स आई दोनों वेरिएंट्स है, जिसमें एल एक्स वेरिएंट का एक showroom price seven lakh ninety five thousand rupees से शुरू हो जाता है दोस्तों। बोलेरो मैक्स सिटी पिकअप में आपको काफ़ी कम टर्निंग सर्कल रेडियस मिल जाता है, जो इसे शहरों के लिए काफ़ी कैपेबल पिकअप बना देता है। गाड़ी में आप लगभग 17.2 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं और इसका सर्विस इंटरवल 20,000 किलोमीटर पर स्थित है। इसमें आपको ड्राइवर प्लस टू सीटिंग का एक कैबिन मिल जाता है, जिसमें आपको हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट भी मिल जाती है, जो एक काफ़ी अनोखा फीचर है। बोलेरो मैक्स पिकअप सिटी पर आपको तीन साल या एक लाख किलोमीटर की वारंटी मिल जाती है। उसी के साथ साथ इन वेरिएंट्स में भी आपको एल एक्स और वी एक्स आई मॉडल्स मिल जाते हैं, जिसमें एल एक्स वेरिएंट के स्टैंडर्ड फीचर्स की बात करें तो उसमें आपको डिजिटल क्लस्टर, फैब्रिक सीट्स और white colour as standard option मिल जाता है। वहीं पर वी एक्स आई वेरिएंट की बात करें तो उसमें आपको height adjustable seats, turn safe headlights, Mahindra की आई मैक्स टेक्नोलॉजी जिसमें vehicle tracking, geo fencing, trip management और व्हीकल हेल्थ मॉनिटरिंग जैसे स्टैंडर्ड फीचर्स डायरेक्ट कंपनी से मिल जाते हैं। उसी के साथ साथ LED tail lamps, digital cluster, fabric seats और सीट्स पर हेडरेस्ट, उसी के साथ साथ व्हाइट और गोल्ड कलर के ऑप्शंस आपको वी एक्स आई वेरिएंट में मिल जाते हैं दोस्तों। अब एल एक्स और वी एक्स आई कौन सा मॉडल चुनना है ये तो आपके एप्लीकेशन और आपकी चॉइस पर निर्भर करता है दोस्तों, इसीलिए कंपनी ने इसमें बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं। वी एक्स आई और एल एक्स वेरिएंट में लगभग 25 से तीस हजार का डिफरेंस है दोस्तों, और जो गोल्डन कलर है उसमें आपको लगभग व्हाइट कलर के मुकाबले पांच हजार रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, ऐसा कंपनी की प्रेस रिलीज में आप पढ़ सकते हैं। इन सभी डीजल वेरिएंट्स के साथ साथ महिंद्रा ने Bolero Maxx pickup city CNG variant भी लॉन्च किया है, जिसका एक शोरूम प्राइस आठ लाख पच्चीस हजार रुपए से शुरू हो जाता है दोस्तों। इस वेरिएंट में आपको 1.2 टन का पेलोड कैपेसिटी मिल जाता है 8 फीट 2 इंच लंबे लोडिंग ट्रे के साथ। तो एक काफी बढ़िया सीएनजी ऑप्शन भी इस नए रेंज में आपको देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। तो दोस्तों महिंद्रा के पूरे न्यू जनरेशन पिकअप रेंज के हर मॉडल के बारे में इस वीडियो में हमने आपको शॉर्ट में बताया है। हर मॉडल की डिटेल्ड वीडियो हम जल्दी आपके लिए लाएंगे, तो दोस्तों उस वीडियो का वेट जरूर कीजिएगा। आइए अब करते हैं मन की बात। गाड़ी के लुक्स की बात करें तो दोस्तों लुक्स तो सब्जेक्टिव होती है, यानी कि कुछ लोगों को पसंद आ सकती है और कुछ लोगों को पसंद नहीं भी आ सकती। मेरी बात करें तो मैं महिंद्रा बोलेरो के पुराने लुक का एक काफ़ी बड़ा फैन हूँ, जो काफ़ी एग्रेसिव दिखा करती थी। इन नए मॉडल्स में महिंद्रा का वो पुराना एग्रेसिव स्टांस काफ़ी मिसिंग मुझे लग रहा है। आपको क्या लगता है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। उसी के साथ साथ कुछ मेजर फीचर्स कंपनी ने मिस आउट कर दिए हैं, जैसे कि एयर कंडीशनिंग। दोस्तों एसी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर होता है और इसे एज अ ऑप्शन इस कंपनी को इसमें देना चाहिए था, ताकि वो ग्राहक जिन्हें अपनी गाड़ी में एसी और हीटर चाहिए वो इस ऑप्शन को बड़ी आसानी से चूज कर सकते हैं।
जहां पर आपका कॉम्पिटिटर उसी प्राइस रेंज में उसी पेलोड सेगमेंट की गाड़ी में एसी प्रोवाइड कर रहा है, तो वहां पर कंपनी ने इस प्राइस पॉइंट पर इस मॉडल में भी एसी देना चाहिए था, ऐसा मुझे लगता है। आपको क्या लगता है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना दोस्तों। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs, Truck Talks, spreading all the about trucks. जय हिंद।